Hello students, welcome to wifistudy which is the part of Unacademy. तो आप सभी का स्वागत है भाई। जल्दी से ही सभी जल्दी से ही सभी सेशन से जुड़ जाइएगा, साथ ही सेशन को बाकी स्टूडेंट्स के साथ में भी शेयर कर दीजिएगा ताकि भाई वह सभी भी क्लास से यहाँ पर जुड़ सकें, ठीक है। एंड एक बार सभी कमेंट्स करके मुझे बता दीजिएगा कि सभी चीज़ें सही हैं। सो फिर भाई हम लोग क्लास को स्टार्ट करते हैं जल्दी से। चलिए अपनी इस स्टैटिक जीके की क्वेश्चंस की सीरीज को हम लोग आगे बढ़ाते हैं। फटाफट से सभी के सभी बता दीजिएगा सभी चीज़ें ठीक है। ओके श्रवण, चलिए, अरे वाह क्या बात है। चलिए तो क्लास को स्टार्ट कर लेते हैं। डेली की तरह आज भी हम लोग कुछ अपने इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस को यहाँ पर डिस्कस करने जा रहे हैं। आ, सोनू, मैंने बताया था आपको कि आ, अभी मैम की क्लास रहेगी, कीर्ति मैम की क्लास कंटिन्यू रहेगी, सो अभी हमारी क्लास नहीं हो पाएगी, बाकी कोई बात नहीं, हम लोग करते हैं अपनी स्टैटिक जीके की क्लास में। चलिए अब आप लोग जरा यहाँ पर फर्स्ट क्वेश्चन से आंसर करना शुरू करेंगे कि क्या आप लोगों का आंसर यहाँ पे रहेगा। चलिए चलिए सो आंसर कीजिएगा। फर्स्ट क्वेश्चन है कि आरंभ में प्रशासनिक सुधार आयोग की अध्यक्षता की अध्यक्षता डैश के द्वारा की गई थी। बताएंगे कि भाई प्रारंभ में यानी कि शुरुआती दौर में, जो कि कुछ 1966 की बात है, तो सबसे पहले जो कि एडमिनिस्ट्रेटिव रिफॉर्म कमीशन का गठन किया गया था, इसे किसके द्वारा चेयर्ड किया गया था? आंसर कीजिएगा जी लवर्स। ओके आफरीन, ये जो क्लास है ये आपके जी के जी ए की क्लास है, ठीक है, जो कि डेली सुबह 11 बजे स्टार्ट होती है और आप सभी 11 बजे आ जाया क्या कीजिए, क्वेश्चन को देख करके समझ आया क्या करो, ऐसी बातें क्यों करते हो। तो यह है मोरारजी देसाई, ठीक है, याद रखिएगा। मोरारजी देसाई की बात करते हैं तो जनता दल पार्टी से यानी कि गैर कांग्रेसी देश के प्रधानमंत्री बनने वाले सबसे पहले व्यक्ति रहे हैं कौन? मोरारजी देसाई। इसके साथ ही सबसे ज्यादा उम्र दराज यानी कि ओल्डेस्ट, सबसे ज्यादा उम्र दराज यानी कि ओल्डेस्ट पीएम ऑफ इंडिया, सबसे ज्यादा उम्र दराज पीएम भी रहे हैं देश के और सबसे पहले गैर कांग्रेसी भी। इवन इनकी अगर हम बात करते हैं तो इन्हें हमारे देश के सर्वोच्च नागरिक पुरस्कार जो कि है भारत रत्न, साथ ही इन्हें पाकिस्तान के भी सर्वोच्च नागरिक पुरस्कार निशान ए पाकिस्तान से भी सम्मानित किया जा चुका है। और एकमात्र ऐसे प्रधानमंत्री हैं जिन्हें कि हमारे यानी कि भारत देश और साथ ही पाकिस्तान के देश के सर्वोच्च नागरिक पुरस्कार से सम्मानित किया हुआ है।
बाय आफरीन, ऐसा क्यों? हाँ थैंक यू। चलिए द नेक्स्ट है, निम्नलिखित में से कौन दुनिया में सबसे अधिक बारिश वाला स्थान है बताइए। सबसे ज्यादा जहां पर की बारिश होती है, औसतन यहाँ पर लगभग ग्यारह हजार मीटर की बारिश यहाँ पर देखने के लिए मिलती है, जिसमें कि अगर हम बात कर लेते हैं तो यह आपका सॉरी सेंटीमीटर की, ये आंकड़े गलत लिख दिए मैंने, और ग्यारह सौ सेंटीमीटर की, मैंने तो एरिया ही डुबा दिया था बिल्कुल, कि यहाँ पर बारिश मिलती है देखने के लिए, जो कि मौसिन राम है, याद रखिएगा। यह मेघालय का क्षेत्र है, मेघालय का क्षेत्र है। भारत में जब सबसे ज्यादा बारिश यहाँ पर होती है, साथ ही भारत में दूसरे नंबर पर सबसे ज्यादा बारिश वाला जो क्षेत्र है वह है चेरापूंजी। चेरापूंजी जो कि मेघालय का ही एक शहर है यहाँ पर, ठीक है। एंड वर्ल्ड में भी सबसे ज्यादा बारिश जो की है वह यहाँ पर होती है। ड्राइएस्ट प्लेस जो की है ये राजस्थान में है, जो कि जैसलमेर सबसे गर्म के लिए भी यहाँ पर जाना जाता है। द नेक्स्ट है कि ग्रीनलैंड निम्नलिखित में से किस महाद्वीप के अंतर्गत आता है, ये आप लोगों को बताना है। इन्होंने कॉन्टिनेंट की बात की है। देखिए यदि मैं ग्रीनलैंड की बात करूं कि ग्रीनलैंड पर एडमिनिस्ट्रेटिव यानी कि प्रशासनिक अधिकार किसका है, सो ये किसका है बताओगे कोई? एडमिनिस्ट्रेटिव अधिकार इस पर किसका है? डेनमार्क का है, ठीक है। बाकी ये जो पार्ट रहा है ये नॉर्थ अमेरिका का हिस्सा रहा है ग्रीनलैंड, ठीक है, याद रखिएगा। और ग्रीनलैंड की अगर बात कर लेते हैं, इसकी कैपिटल जरा आप लोग बताइए इसकी कैपिटल क्या है। ग्रीनलैंड वर्ल्ड में सबसे बड़े आइलैंड के लिए जाना जाता है, largest island in the world, in the world, ठीक है, विश्व में सबसे बड़े आइलैंड के लिए जाना जाता है। आपको बता रहे हैं इसकी कैपिटल क्या है, जल्दी से आंसर कीजिए। इसकी कैपिटल क्या है? बहुत अच्छे, नुक इसकी कैपिटल है, बहुत बढ़िया। एंड यहाँ का जो कि एवरेज टेम्परेचर है यह नेगेटिव में है, सबसे ज्यादा ठंड रहती है यहाँ पर, मतलब इंदी पर, पृथ्वी पर तो नहीं बट बहुत ज्यादा सर्दी रहती है। खेलों में कि डिक्थे सॉरी डिकेथलॉन, खेलों में डिकेथलॉन में कितने एथलेटिक कार्यक्रम होते हैं ये आप लोगों को बताना है, आंसर कीजिएगा। बताएंगे कि डिकेथलॉन में एथलीट से रिलेटेड कितने इवेंट्स होते हैं, आंसर कीजिए। ये क्यूट की डेफिनेशन प्लीज टीचर तक ही रखो और पढ़ाई पर ध्यान दो। वॉइस कुछ प्रॉब्लम है क्या वॉइस को लेकर के? ओके, इसमें याद रखिएगा ये कि ये दस इवेंट है। मैं एक बार आप लोगों को जरा दिखा देती हूँ कौन कौन से इवेंट हैं, देखिएगा। इसमें दस इवेंट होते हैं, जिसमें कि इसमें इवेंट होता है टेन मीटर की रेस का, long jump and shot put, high jump and four hundred metre की रेस का होता है। सेकंड जो इवेंट इसमें रहता है उसमें होता है एक सौ दस hurdles and discus throw जो होता है, pole vault and javelin throw and पंद्रह सौ मीटर की रेस।
ये कुल मिलाकर के यहाँ पर दस इवेंट है जो कि इसके अंदर आयोजित किए जाते हैं, ठीक है, जो कि एक एथलेटिक्स की कैटेगरी में आते हैं दस डिक्थॉन, ठीक है, याद रखिएगा। अगले क्वेश्चन पर आ जाते हैं, तो नेक्स्ट आंसर कीजिएगा, क्या हो जाएगा बताएंगे कि भाई जय जवान जय किसान का नारा किसने दिया था, आंसर कीजिएगा। Mukesh good morning and thank you. बाकी क्लास में ट्राई किया करो कि टाइम से आप क्लास में जुड़ जाया किया करो, ठीक है। गुड मॉर्निंग का समय एकदम क्लास के स्टार्टिंग में होता है एंड लास्ट में बाय का समय होता है बातचीत का, तो क्लास में पढ़ाई पर ध्यान दिया करो बीच में। बाकी आप गुड मॉर्निंग बोल करके क्लास की शुरुआत कर सकते हैं, बार बार कॉपी पेस्ट मत किया करो। चलिए क्या आंसर हो जाएगा यहाँ पे, सो यह है लाल बहादुर शास्त्री, बिल्कुल, जिन्होंने कि जय जवान जय किसान का नारा दिया था जिस समय भारत में एम एस स्वामीनाथन के द्वारा ग्रीन रिवॉल्यूशन को यहाँ पर शुरू किया गया था और उसी समय पर 1965 में पाकिस्तान के साथ में हमारा वॉर हुआ था, पाकिस्तान एंड भारत के साथ में। तो लाल बहादुर शास्त्री जो कि उस समय देश के प्रधानमंत्री थे, इन्होंने हमारे जवानों को संबोधित करते हुए और किसानों को संबोधित करते हुए यह नारा दिया था, जय जवान जय किसान का। आगे आ जाते हैं, द नेक्स्ट आंसर कीजिएगा। हिंडोला महल और जहाज हवेली किस क्षेत्रीय वास्तुकला शैली से रिलेटेड है, आंसर कीजिएगा। Hindola Mahal and Jahaz Haveli belongs to which regional architectural style, answer कीजिएगा क्या हो जाएगा। चलिए बताएंगे सभी के सभी, यह किस आर्किटेक्चरल शैली से रिलेटेड है, मांडू या गुजरात या कश्मीर का क्षेत्र या फिर बंगाल का क्षेत्र, बताएंगे सभी के सभी। साथ ही भाई शाम को सेवन पी एम की भी क्लास हम लोग रखेंगे, देखते हैं कुछ स्पेशल इवेंट रखेंगे आज की शाम की सात बजे की क्लास में स्पेशल इवेंट, तो आप सभी स्पेशल इवेंट से जुड़ेंगे। चलिए क्या हो जाएगा, सो यह रहेगा यहाँ पर मांडू एरिया, क्या हो जाएगा मांडू एरिया, जो कि मध्य प्रदेश के मांडू एरिया की आर्किटेक्चरल शैली से यह रिलेटेड है, याद रखिएगा ए ऑप्शन आंसर रहेगा यहाँ पे हमारा। द नेक्स्ट है कि भाई किस किस आयोग ने केंद्र और राज्य संबंधों की जांच की है, बताएंगे, जिसका फॉर्मेशन 1983 में किया गया था। इनमें से यह कौन सा आ, कौन सा आयोग था जिसने कि सेंटर एंड स्टेट के रिलेशंस के ऊपर एग्जामिन किया है, बताइए। गणेश पीडीएफ मिलेगी नोएडा में। चलिए क्या हो जाएगा, आर एस सरकारी। अच्छा आप इतनी सारी पीडीएफ इकट्ठी करके क्या करते हो, या रिवीजन के लिए चाहिए? चलिए मैं ट्राई करूंगी रिवीजन के लिए देने के लिए, ठीक है। चलिए।
ये इसकी इंग्लिश की फॉर्म है। बताना है आप लोगों को यहाँ पर कि भाई which is the international governing body related to table tennis. Answer कीजिएगा क्या हो जाएगा। चलिए मैंने इसको प्रॉपर इंग्लिश में करके लिख दिया है ताकि आप लोगों को प्रॉब्लम ना हो। आंसर करेंगे क्या हो जाएगा यहाँ पे फटाफट से। हाँ बिल्कुल धर्मवीर, मैंने उस पर ही आप लोगों को आंसर बताया है। चलिए बच्चों बताएंगे क्वेश्चन में आंसर करके क्या आपका आंसर यहाँ पे रहेगा। इंटरनेशनल टेबल टेनिस फेडरेशन, बिल्कुल सही बात है। क्या हो जाएगा? सो यह है international table tennis federation, tennis federation, ठीक है। इसके फॉर्मेशन की बात करेंगे, 1926 में इसका फॉर्मेशन हुआ है। साथ ही लोसाने में इसका हेडक्वार्टर है, जो कि स्विट्जरलैंड का एक शहर है लुसाने, यहाँ पर इसका हेडक्वार्टर है। और यह गवर्निंग बॉडी है किसकी? टेबल टेनिस की, ठीक है। चलिए क्वेश्चन पर आ जाते हैं, नेक्स्ट आंसर कीजिएगा कि भाई इनमें से कौन भारत का एक प्रमुख चाय उत्पादक क्षेत्र नहीं है जहां पर कि टी का प्रोडक्शन नहीं होता है। आंसर कीजिएगा। कॉन्ग्रेचुलेशन ये भी। चलिए आंसर कीजिएगा क्या हो जाएगा। चलिए असम हिल्स है, दार्जिलिंग या फिर कश्मीर घाटी या फिर नीलगिरी। देखिए अगर मैं बात करूं यहाँ पर किसके बारे में, टी के प्रोडक्शन के बारे में, तो 150 से 200 सेंटीमीटर की बारिश की जरूरत होती है, 20 से 30 डिग्री सेल्सियस टेम्परेचर की जरूरत होती है चाय के प्रोडक्शन, चाय के उत्पादन में। जिनमें से अगर हम कश्मीर घाटी की बात करें तो यहाँ पर इतनी बारिश एंड इतना टेम्परेचर यहाँ पर इसे प्रॉपर तरीके से चाय की खेती के लिए नहीं मिल पाता है। तो कश्मीर की जो घाटी है यहाँ पर चाय का प्रोडक्शन नहीं होता है। बाकी Assam hills, Darjeeling hills, Nilgiri hills में भी होता है। एंड सबसे ज़्यादा चाय का जो प्रोडक्शन होता है, टी का जो कि भाई प्रोडक्शन होता है, यह असम राज्य में होता है। बल्कि भारत में सबसे पहली बार, आपको बताएं, भारत में सबसे पहली बार चाय का प्लांट कहाँ पर पाया गया था? टी का, चाय का मतलब वो बनी हुई चाय नहीं, टी लीव्स का जो प्लांट पाया गया था, चाय की पत्ती का प्लांट सबसे पहली बार असम राज्य में ही पाया गया था। तब जाकर के भारत में चाय की खेती की शुरुआत की थी, क्योंकि चाय की खेती की जो शुरुआत है ये हुई थी चीन से, बट चीन के एंड ब्रिटेन के रिलेशंस जब बिगड़ गए थे तो उन्होंने चाय को निर्यात करना बंद कर दिया कि हम भाई आपको नहीं देंगे। देन उसके बाद भारत में भी, जिसमें कि उस समय पर भारत में ब्रिटिश का शासन चल रहा था, तो फिर असम राज्य में चाय की तरह का प्लांट पाया गया था। देन तब से भारत में चाय की खेती की शुरुआत हुई और प्रेजेंट टाइम में असम राज्य सबसे ज्यादा चाय का उत्पादन करता है। इवन भारत जितना कॉफ जितना चाय का प्रोडक्शन करता है उसका सेवेंटी परसेंट हम खुद ही कंजप्शन कर जाते हैं, खुद ही चाय बना करके पी जाते हैं।
नेक्स्ट अगले क्वेश्चन पर आ जाते हैं, आंसर कीजिएगा कि भाई पेरिप्लेनेटा अमेरिकाना का सामान्य नाम क्या है? ये एक साइंटिफिक नेम है, बट यह किसका साइंटिफिक नेम है ये आपको बताना है। जी बिल्कुल, सबसे पहला जीआई टैग भी दार्जिलिंग की चाय को दिया गया था बिल्कुल, लेकिन वो पश्चिम बंगाल की है, असम की नहीं है। आंसर कीजिएगा क्या हो जाएगा। 2001 में नहीं दिया गया था जीआई टैग, एक्चुअली 2001 में नहीं बल्कि 1999 में तो भारत के अंदर अधिनियम लाया गया था, 2003 में इम्प्लीमेंट हो गया था, लागू हो गया था जीआई टैग, एंड 2004 के टाइम पर उसको रजिस्टर्ड किया गया था, जो कि पूरी तरह से इम्प्लीमेंट हुआ था 2005 में जीआई टैग के रूप में। चलिए यहाँ पे आ जाते हैं, आंसर कीजिएगा क्या हो जाएगा। सो यह है अमेरिकन कॉकरोच, जो कि कॉकरोच की जो सबसे बड़ी प्रजातियां हैं उनमें से यह आता है, याद रखिएगा। जी बिल्कुल अमित, जो अपनी क्लास है ना, ऑफ कोर्स क्लास के बाद आपको ये रिकॉर्डेड फॉर्म में मिल जाएगी, तो आप इजीली कर सकते हैं क्लास। रिवीजन आपको करना है या कभी आप लाइव क्लास नहीं कर पाते हो तो आप मेरी बाद में क्लास करते हैं तो आपको ये मिल जाएगी, प्लेलिस्ट मिल जाएगी अनअकैडमी के होम पर जाकर के, wifistudy by Unacademy के होम पर जाकर के देख लीजिएगा। एक तो भाई पता है ये जो क्लास है ना, क्लास में ना ब्यूटी कंपटीशन तो हो नहीं रहा, ये क्वेश्चन देखो और क्वेश्चन का आंसर करो, इससे आपका करियर बनेगा, ठीक है। मेरा तो बन चुका, आप अपने पर फोकस करो। आंसर कीजिएगा क्या हो जाएगा। बताएंगे the maximum duration of the modern Olympic games is, बताएंगे कि ओलंपिक गेमों की जो कि मैक्सिमम ड्यूरेशन होती है यह कितनी होती है। आंसर कीजिएगा सभी क्या हो जाएगा। Maximum duration of Olympic games, answer करेंगे सभी के सभी क्या हो जाएगा यहाँ पे बताइए जरा, क्या आपका आंसर यहाँ पे जाएगा फटाफट से बताएंगे आंसर करके। ट्वेंटी वन डेज के लिए नहीं होता है बेटा, सिक्सटीन डेज के लिए होता है। मैक्सिमम सोलह दिनों के लिए ओलंपिक खेलों का आयोजन किया जाता है, याद रखिएगा। बिल्कुल मुझे भी लगता है कि जितने भी अजूबे हैं ना सभी के सभी मेरी क्लास में ही आते हैं। नहीं वैसे अच्छे बच्चे भी हैं, डेली पढ़ने के लिए भी आते हैं। खैर निम्नलिखित में से कौन सा विकल्प टीम गेम है ये आपको बताना है, आंसर कीजिएगा। बताइए टीम गेम है, इनमें से कौन सा है जो कि टीम में खेले जाने वाला स्पोर्ट है, बताइए। ऑफ कोर्स बिल्कुल इजीली क्या हो जाएगा यहाँ पे, यह है खो खो। देखो खो खो की जो टीम होती है, टीम में जो कि मैक्सिमम प्लेयर्स होते हैं, जो कि इसमें मैक्सिमम प्लेयर्स होते हैं ये तो होते हैं बारह, ठीक है। लेकिन जो कि प्ले ग्राउंड पर, जो कि प्ले ग्राउंड पर जो कि उतरते हैं खेलने के लिए, यह नौ खिलाड़ी होते हैं, याद रखिएगा, ठीक है। प्ले ग्राउंड में जो कि खिलाड़ी खेलते हैं उनकी संख्या नौ होती है, मैक्सिमम होते हैं बारह, ठीक है। आगे आ जाते हैं, बाकी स्पोर्ट किस तरह से खेला जाता है तो बचपन में आप सभी ने खेला ही होगा। नेक्स्ट है नीति आयोग के अध्यक्ष कौन है, बताइए। Who is the chairman of the NITI Aayog, answer कीजिएगा क्या हो जाएगा। चलिए हाँ श्रवण शायद, चलिए यह है प्राइम मिनिस्टर, बिल्कुल सही बात है। देखो नीति आयोग का जो फॉर्मेशन है यह योजना आयोग यानी कि प्लानिंग कमीशन पर की जगह पर किया गया था, जो कि जनवरी 2015 में किया गया था, याद रखिएगा, ठीक है। इसके साथ ही नीति आयोग की अगर बात करते हैं तो इसके जो अध्यक्ष होते हैं यह देश के प्रधानमंत्री यहाँ पर रहते हैं। साथ ही आपको ये बताना है कि करंट टाइम में इसके उपाध्यक्ष कौन है, ठीक है, जो कि चेंज होते रहते हैं, ये आप लोगों को बताना है कौन है। अरविंद पनगड़िया सबसे पहले उपाध्यक्ष रहे थे, यानी कि एज अ डिप्टी चेयरमैन रहे थे नीति आयोग के। इसके हेडक्वार्टर की बात करेंगे तो भाई न्यू दिल्ली में इसका हेडक्वार्टर है। आंसर करेंगे, भारत के अंदर मैक्सिमम जो ये इंडेक्स जारी की जाती है ना सस्टेनेबल डेवलपमेंट को लेकर के या गवर्नेंस के ऊपर अवार्ड दिए जाते हैं, ये सभी नीति आयोग के द्वारा ही ऑर्गेनाइज किए जाते हैं। सुमन बैरी, बिल्कुल सही बात है, याद रखिएगा यह है सुमन बैरी। देन नेक्स्ट अगले क्वेश्चन पर आ जाते हैं, आंसर कीजिएगा सभी। चलिए ये बहुत ही मुश्किल भरा क्वेश्चन आ चुका है कि भारतीय संविधान में कितनी भाषाएं हैं, आंसर कीजिएगा क्या हो जाएगा। चलिए भारतीय संविधान में कितनी भाषाएं हैं ये आप लोगों को बताना है, आंसर कीजिएगा क्या हो जाएगा, सभी के सभी बताएंगे। क्या आप लोगों का जो कि आंसर है भाई यह यहाँ पर जाएगा, फटाफट से चलिए बताएंगे। चलिए देखते हैं यहाँ पर क्या हो जाएगा। देखो ये इजीली आप आंसर कर रहे हैं, बहुत अच्छी बात है। एट्थ शेड्यूल में, एट्थ शेड्यूल में शामिल है यहाँ पर कितनी, 22 भाषाएं, ठीक है। जिस समय हमारा कॉन्स्टिट्यूशन यानी कि संविधान बना था उस समय पर सिर्फ 14 भाषाएं ही हुआ करती थी, ठीक है। इसके बाद फिफ्टींथ नंबर की जो लैंग्वेज है यह ट्वेंटी फर्स्ट अमेंडमेंट के तहत में जोड़ी गई थी। ट्वेंटी फर्स्ट अमेंडमेंट 1967 में हुआ था, जिसके तहत में सिंधी भाषा को जोड़ा गया था। सबसे पहली भाषा थी जो कि इन 14 में और यहाँ पर जोड़ी गई थी, याद रखिएगा। देन उसके बाद सेवेंटी फर्स्ट नंबर का जो कि भाई यहाँ पर अमेंडमेंट हुआ, जो कि यहाँ पर 1987 के टाइम पर यह रहा था। इसके टाइम पर नमक यानी कि आपका नेपाली, मणिपुरी और कोंकणी, मणिपुरी ये 1992 में था, ठीक है। मणि, नेपाली, मणिपुरी और कोंकणी, इन तीन भाषाओं को यहाँ पर जोड़ा गया था। देन उसके बाद नाइन्टी सेकेंड नंबर का जो कि अमेंडमेंट हुआ था, ठीक है, 92 नंबर का जो कि अमेंडमेंट हुआ था, ये हुआ था 2003 में था, लेकिन जो ये प्रभाव में आया था यानी कि फोर्स में आया था, ये आया था 2004 में, ठीक है। और इसके टाइम पर चार भाषाएं जोड़ी गई थी, जो कि है बी डी एम एस यानी कि बोडो, डोगरी, मैथिली एंड संथाली। और कुल मिलाकर के यहाँ पर कितनी भाषाएं हो गई हैं प्रेजेंट टाइम में, 22 भाषाएं हो गई हैं। ये अमेंडमेंट भी याद रखिएगा, 2003 में हुआ था लेकिन फोर्स में आया था 2004 में। आगे आ जाते हैं क्वेश्चन पर, आंसर कीजिएगा।
चलिए, ये भी एक मुश्किल भरा सा क्वेश्चन है, आंसर कीजिएगा क्या हो जाएगा बच्चों। क्लास को भी सभी लाइक कर दीजिएगा और शाम को सात बजे भी हमारी क्लास है, शाम को सात बजे भी आप लोगों को क्लास से जुड़ जाना है, ठीक है। निम्नलिखित में से कौन सा राज्य हर साल हॉर्नबिल त्योहार को मनाता है, बताइए। एंड नोटिफिकेशन आने का वेट मत किया करो, क्लास 11 बजे शुरू हो जाती है, 11 बजे आप लोग जुड़ जाया क्या कीजिए क्लास में। बिल्कुल सही बात है, नागालैंड में यह मनाया जाता है, जनरली यह एक से 10 दिसंबर को मनाया जाता है, जो कि टेन डेज के लिए इसका आयोजन होता है। एंड नागा ट्राइब्स, नागालैंड की नागा ट्राइब के द्वारा हॉर्नबिल फेस्टिवल का आयोजन किया जाता है। इसके डेज के बारे में याद रखना, SSC पूछ चुकी है इसके डेज के बारे में। चलिए द नेक्स्ट है, यहाँ पे आपको बताना है कि भाई राइवंस यानी कि बीहड़ आमतौर पर भारत के किन नदी बेसिन में पाए जाते हैं। हम लोग बात कर लेते हैं बीहड़ वगैरह जो कि हैं ये क्या होते हैं, तो ये होते हैं कि जब कोई नदी जैसे कि बारिश के टाइम पे उसे पानी मिल जाए तो वह फ्लो के साथ में बहना शुरू कर देती है, लेकिन वो जब उसे पानी नहीं मिल पाता, यानी कि जैसे कि जून का महीना है, मई का महीना, बहुत ज़्यादा गर्मी होती है, पानी सूख जाता है, तो उस टाइम पर वह बहुत ही कम बहनी शुरू होती है, यानी कि उसका जो एक हाफ एरिया है हम कह सकते हैं यह कैसा है, यह ड्राई है, है ना। जब पानी मिल रहा है तो पूरी फ्लो कर रही है, लेकिन जब पानी नहीं प्रॉपर मिल पा रहा है तो भी क्या है, हाफ ड्राई में यहाँ पर चली जा रही है। तो उस समय पर क्या होता है कि उसमें काफी गड्ढे वगैरह हो जाते हैं, गड्ढे गड्ढे हो जाते हैं, तो उन्हें बीहड़ कहा जाता है। और ये आपको बिल्कुल चंबल नदी में देखने के लिए मिलता है, याद रखिएगा। चंबल नदी का जो कि ओरिजिन एरिया है यह मध्य प्रदेश से है, मध्य प्रदेश से यह ओरिजिनेट होती है एंड यह यमुना की सहायक नदी है, यमुना रिवर की ट्रिब्यूटरी के लिए जानी जाती है, बल्कि यमुना नदी की सबसे बड़ी ट्रिब्यूटरी है चंबल नदी। आगे आ जाते हैं, नेक्स्ट बताएंगे कि भाई एक्स किरणों की खोज किसने की थी, आंसर कीजिएगा। नहीं धर्मवीर, मजाक एक लिमिट में अच्छा लगता है, अपनी मर्यादा भी आप लोगों को याद रखनी चाहिए कि आप टीचर से बात कर रहे हैं, ठीक है, सभी के साथ में मर्यादा होती हैं। और आपके, मैं कहूँगी कि आपका ज्ञान, आपके संस्कार बताते हैं कि आपकी मर्यादाएं कितनी हैं, ठीक है, बाकी दोस्तों में और टीचर में अंतर होता है। चलिए आंसर कीजिएगा क्या हो जाएगा यहाँ पे। बाकी ऐसा नहीं कि मैं मजाक नहीं करती, ऑफ कोर्स मैं भी बच्चों को डांटती भी हूँ, मजाक भी करती हूँ और हाँ उनकी बातें भी सुनती हूँ, लेकिन एक मर्यादा बनाए रखनी चाहिए। क्या हो जाएगा, यह है, रुक जाओ, यह है विल्हेम कॉनराड रॉन्टगन, जो कि यहाँ पर दिए गए हैं आप लोगों को बी ऑप्शन, ठीक है। इनकी अगर बात करते हैं तो अपनी एक्स रेज के डिस्कवर्ड के लिए इन्हें 1901 में, है ना, नाइनटीन वन में ही जो कि नोबेल प्राइज है इनके दिए जाने की शुरुआत हुई थी, ठीक है। और सबसे पहला फिजिक्स में जो कि नोबेल प्राइज दिया गया था वह इनको ही दिया गया था।
चलिए आंसर कीजिएगा द नेक्स्ट अगले क्वेश्चन पर क्या हो जाएगा बताएंगे। बुक का नाम आपको दिया गया है, आपको ये बताना है कि यह जो कि फेमस बुक है यह किसकी है, आंसर कीजिएगा। सही बात है, बिल्कुल सही बात है आर खान। चलिए आंसर कीजिएगा क्या हो जाएगा। जी गोलू सुना दीजिए। किसी को कोई भी अगर डाउट है ना या सजेशन चाहिए तो आप क्लास के लास्ट में मुझसे पूछ लीजिएगा, ठीक है। अभी क्लास में आप पढ़ाई पर ध्यान दीजिएगा। याद रखिएगा इनकी अगर हम बात करते हैं तो यह जो बुक है यह है वात्स्यायन की। काफी बार इसके बारे में पूछा जाता है बुक के बारे में। द नेक्स्ट है कि who chair who is the chairman of National Development Council. National Development Council जो कि है इसके चेयरमैन कौन होते हैं ये आप लोगों को बताते हुए चलना है। आंसर कीजिएगा क्या हो जाएगा। नेशनल डेवलपमेंट काउंसिल के जो कि भाई चेयरमैन होते हैं यह है कौन होते हैं, आंसर कीजिएगा सभी के सभी क्या हो जाएगा। चलिए देखो इसके फॉर्मेशन की बात करेंगे तो 1952 में इसका फॉर्मेशन हुआ है एंड देश के जो भी उस टाइम पर प्राइम मिनिस्टर होंगे वह इसके क्या होंगे, अध्यक्ष होंगे, ठीक है। प्रेजेंट टाइम की बात कर लेते हैं तो प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी हमारे इसके क्या है, चेयरमैन है, जो कि प्रेजेंट टाइम में हमारे प्रधानमंत्री हैं, ठीक है। तो गोलू आपका ये डाउट है कि मेरा नाम क्या है, हाँ अब बताओ ऐसे ऐसे क्वेश्चन हो तो मैं क्या आंसर करूं। चलिए उन्होंने कहा कि एक बात पूछनी है और एक बात में पूछ रहे हैं कि मेरा नाम क्या है। बेटा क्लास के डिस्क्रिप्शन में ही ना, क्लास में जहाँ पे लिखा हुआ है static gk Series, तो वहाँ पर फैकल्टी का नाम होता है, तो वहां से आप देख सकते हैं। भूमध्य सागर का प्रकाश स्तंभ किसे कहा जाता है? मेडिटेरियन सी की बात कर लेते हैं, ठीक है, जो कि अटलांटिक ओशन की तरफ यह आता है, ठीक है, जो कि यूरोप कंट्रीज एंड जो कि अफ्रीकन कंट्रीज है इनके मिड में यह लोकेटेड है, रेड सी की तरह, ठीक है। और इसमें जो कि स्ट्रम्बोली है, स्ट्रम्बोली एक एक्टिव वोल्केनो है, एक एक्टिव वोल्केनो है, यानी कि एक सक्रिय ज्वालामुखी है जो कि अक्सर यहाँ से लावा बाहर निकलते हुए दिखता है। तो ये देखिए कि एक पानी है, मतलब पूरा सागर है और उसमें कोई एक्टिव वोल्केनो है, उससे लावा अगर बाहर निकलते हुए दिख रहा है एंड रात के टाइम पर, तो ऑफकोर्स वो लाइट की तरह चमकेगा ना, तो इसीलिए इसे लाइट हाउस कहा जाता है मेडिटेरियन सी का। इस क्वेश्चन के तो रूप ही खराब हो चुके हैं। चलिए इसमें आप लोग जरा आंसर कीजिएगा, क्वेश्चन में क्या हो जाएगा बच्चों बताइए। चलिए Trans Siberian railway Saint Peters को डैश से जोड़ता है, बताइए आंसर कीजिएगा क्या हो जाएगा।
ओके आकाश, वैसे बहुत ज़्यादा टाइम लग जाएगा अगर आप करंट के करंट टाइम में नोट ने, नोट करने के लिए टाइम देंगे तो। आंसर कीजिएगा। Trans Siberian railway Saint Petersburg को डैश से जोड़ता है, किससे जोड़ता है यह? तो यह जोड़ता है व्लादिवोस्तोक से, ठीक है, याद रखिएगा। इसके साथ ही ट्रांस साइबेरियन रेलवे की अगर हम बात करें तो यह सबसे बड़े रेलवे ट्रैक के लिए यहाँ पर जाना जाता है, ठीक है, लॉन्गेस्ट रेलवे एरिया के लिए है जाना जाता है, जो कि लगभग अप्रोक्स में याद रखना लगभग दस हजार से थोड़ा सा कम है, बट दस हजार तक की डिजिट के साथ में आप इसको याद रखना। इतनी इसकी लंबाई है और यह रशिया में है। कहाँ पर है? रशिया में है। चलिए द नेक्स्ट अगले क्वेश्चन पर आ जाते हैं। आंसर कीजिएगा कि भाई सबसे पहली first inter state council constituted, यानी कि सबसे पहली जो कि इंटर स्टेट काउंसिल थी, इसका जो गठन है यह कब किया गया था? आंसर कीजिएगा क्या हो जाएगा। चलिए बताएंगे कब इसका गठन किया गया था। आंसर करेंगे सभी के सभी, क्या हो जाएगा, कब इसका गठन किया गया था ये आप लोगों को बताना है। फर्स्ट इंटर काउंसिल, चलिए जी बिल्कुल, क्या हो जाएगा? सो 1990 में सरकारिया कमीशन के सजेशन पर इसका गठन किया गया था, जो कि 1990 में 1990 में इसका गठन किया गया था। चलिए, महमूद बेगड़ा किस सुल्तान का, किस सल्तनत का प्रसिद्ध सुल्तान था? आंसर कीजिएगा। यह वही व्यक्ति था जिसे बचपन से थोड़ा थोड़ा जहर दिया जाता था और कहा जाता है कि इसके शरीर पर अगर कुछ मच्छर या मक्खी भी बैठती थी ना, वो भी मर जाते थे। तो वो बताना है कि यह कहाँ का सुल्तान रहा है। बिल्कुल, इसने गुजरात के एरिया पर शासन किया है, याद रखिएगा, ठीक है। द नेक्स्ट है, अगले क्वेश्चन पर बढ़ चलते हैं। इसे एक जहरीला शासक भी कहा जाता था। प्रसिद्ध खिलाड़ी खाशाबा जाधव किस खेल से संबंधित है? आंसर कीजिएगा। खाशाबा जाधव के बारे में बताना है, क्या हो जाएगा? गुजरात का। बिल्कुल राधा कृष्ण, चलिए आंसर कीजिएगा। ओके आर्या, मैं ट्राई करती हूँ इस संडे हम लोग मैराथन क्लास करते हैं। चलिए संडे ट्वेंटी टू को है ना, चलिए तो फिर संडे को मैराथन क्लास रख लेते हैं। आज है ट्यूसडे, संडे को सुबह ग्यारह बजे। आप लोग क्लास तो शेयर करते नहीं हो। हंड्रेड क्वेश्चंस की रख लेती हूँ, हंड्रेड क्वेश्चंस या हंड्रेड क्वेश्चंस प्लस में रखें, बताइए। खाशाबा जाधव की बात कर लेते हैं, जिन्हें कि केडी जाधव के नाम से भी जाना जाता है, केडी जाधव के नाम से भी जाना जाता है। यह रेसलिंग से रिलेटेड है, यह कुश्ती से रिलेटेड है और भाई यह सबसे पहले भारतीय थे जिन्होंने कि 1952 में जब हेलसिंकी में यहाँ पर ओलंपिक गेमों का आयोजन चल रहा था, तब इन्होंने व्यक्तिगत यानी कि इंडिविजुअल तौर पर ओलंपिक खेलों में, ओलंपिक गेम्स में भारत के लिए मेडल जीता था एंड इन्होंने भारत के लिए ब्रॉन्ज मेडल जीता था, याद रखिएगा, ठीक है, याद रखिएगा यहाँ पर। सो क्या हो जाएगा आपका बी ऑप्शन सही आंसर यहाँ पे रहेगा।
चलिए सो इस क्वेश्चन पर आंसर कीजिएगा आप लोग, आंसर कर, ये समझ में आ रहा है ना क्वेश्चन आप? एक मिनट रुकिए, ये क्वेश्चन इनकम्प्लीट है, ये दो ऑप्शन आपको यहाँ पे दिए गए हैं, आप अगले क्वेश्चन पर आ जाइए क्योंकि आप लोग उसका आंसर नहीं कर पाओगे। चलिए इसमें आंसर कीजिएगा, which of the following continent is also known as the dark continent. कौन से महाद्वीप को द डार्क कॉन्टिनेंट के नाम से भी जाना जाता है? आंसर कीजिएगा। ठीक है, हाँ कोई बात नहीं, कर देना शेयर। चलिए इसमें क्या हो जाएगा, यह है अफ्रीका। अफ्रीका की अगर हम बात कर लेते हैं तो अफ्रीका को डार्क कॉन्टिनेंट कहा जाता है। आकाश नोट कर लेना, क्यों कहा जाता है डार्क कॉन्टिनेंट? इसलिए कहा जाता है कॉज इसकी पिछड़ी हुई अर्थव्यवस्था की वजह से, इसकी इकोनॉमी की वजह से इसे डार्क कॉन्टिनेंट कहा जाता है। एजुकेशन के मामले में एंड अपनी इकोनॉमी के मामले में ये काफी पिछड़ा हुआ है कंपेयर टू बाकी सभी कॉन्टिनेंट के, इसीलिए इसे डार्क कॉन्टिनेंट कहा जाता है। ऐसा नहीं है कि यहाँ के लोगों का रंग बहुत ही डार्क होता है इसलिए इसको डार्क कॉन्टिनेंट कहा जाता है, रंग भेद वाली नीति नहीं है, बल्कि इसकी पिछड़ी हुई अर्थव्यवस्था की वजह से कहा जाता है। ठीक है, कभी आप लोग कहो कि यहाँ के ये गलत बात है माधुरी, ऐसे नहीं बोलना चाहिए, <laughs> तो क्या हो जाएगा बी ऑप्शन। चलिए द नेक्स्ट अगले क्वेश्चन पर आ जाते हैं। ये गलत बात है, भेद रंग को लेकर के भेदभाव नहीं करना है। चलिए द नेक्स्ट अगले क्वेश्चन पर आ जाते हैं। लेपाक्षी मंदिर निम्नलिखित में से किस राज्य में स्थित है? आंसर कीजिएगा सभी, क्या हो जाएगा। चलिए आंसर करेंगे फटाफट से, क्या हो जाएगा यहाँ पे। लेपाक्षी मंदिर के बारे में बताना है आपको कि क्या यहाँ पे आपका आंसर रहेगा, किस राज्य में यह है लोकेटेड है, मतलब स्थित है, ये आपको बताते हुए चलना है। चलिए <clears throat> लेपाक्षी मंदिर, चलिए बिल्कुल इसमें बात कर लेते हैं हम लोग यहाँ पर। तो भाई यह कहाँ पर है? विजयनगर साम्राज्य के शासनकाल के दौरान इसके कंस्ट्रक्शन का काम किया गया था एंड यह आंध्र प्रदेश राज्य में है। ठीक है, इसके साथ ही यह एक हिंदू टेम्पल है, जैसे कि जैन टेम्पल, जैन टेम्पल रहते हैं एंड बौद्ध टेम्पल रहते हैं, तो यह एक हिंदू टेम्पल है, हिंदू टेम्पल है, याद रखिएगा। ठीक है, जो कि तुल्लू शासनकाल जब रहा है विजयनगर साम्राज्य में, उस दौरान इसके कंस्ट्रक्शन का काम किया गया था। आगे बढ़ चलते हैं क्वेश्चन पर, आंसर करेंगे यहाँ पे क्या हो जाएगा। ये अच्छा क्वेश्चन है, आ, बताएंगे क्या हो जाएगा यहाँ पे। The maintenance of a beehives is known as, यानी कि जो मधुमक्खी होती हैं इनके छत्ते के रखरखाव को किस नाम से जाना जाता है? चलिए आंसर कीजिएगा क्या हो जाएगा, बताएंगे सभी के सभी क्या हो जाएगा।
एपीकल्चर, बहुत अच्छे, क्या हो जाएगा, इसको कहा जाता है एपीकल्चर। फिर एविकल्चर किसको कहा जाता है बताइए? एग्रीकल्चर यानी कि खेती की जाने वाले एरिया को कहा जाता है। भाई आप यहाँ पे चावल की खेती कर रहे हैं, धान की खेती कर रहे हैं, मक्का, वीट, गेहूं, इन सभी की। सो यह एग्रीकल्चर में आ जाता है। हॉर्टिकल्चर में आ जाता है जैसे कि फ्लावर्स की खेती करना, फ्लावर्स की कर रहे हैं, फ्रूट्स की कर रहे हैं, वेजिटेबल्स की कर रहे हैं, सो इन्हें कहा जाता है हॉर्टिकल्चर। और अगर हम अविकल्चर की बात कर लेते हैं, सो जो यहाँ पर बर्ड्स का पालन करते हैं, बर्ड्स बर्ड्स का जो कि रख रखाव करते हैं, है ना, पक्षियों के रख रखाव, इनके पालन को कहा जाता है एविकल्चर। चलिए, स्टडी को नहीं, बर्ड्स की स्टडी को नहीं, बल्कि बर्ड्स के यानी कि पक्षियों के पालन को कहा जाता है, इनके रखरखाव को इन को कहा जाता है। चल, अरे इसमें भी कंप्लीट नहीं है ये क्वेश्चन, ये रहा नेक्स्ट स्लाइड पे आ रहा है। चलिए आप इसको आंसर कीजिएगा, क्या हो जाएगा बताएंगे क्वेश्चन में। वह घटना जिसमें पेरू के तटीय क्षेत्र से गर्म गर्म समुद्री लहरें आती हैं आ, आती है को डैश कहा जाता है। आंसर कीजिएगा क्या हो जाएगा। The phenomena in which warm sea waves come from the Peruvian coast is called, इनको क्या कहा जाता है बताइए। बिल्कुल सही बात है, जब कभी प्रशांत महासागर की ओर से जो कि इक्वेटर रेखा वहां से होकर के यहाँ से जा रही है और ज्यादा गर्मी की वजह से यहाँ पर अल नीनो का प्रभाव बुल्ट होता है, बनता है, तब ये क्या होता है कि यह पूरे कॉन्टिनेंट एरिया को, जैसे कि अफ्रीका को भी, सॉरी अमेरिका को भी और इधर एशिया को भी प्रभावित करती है। जिस समय पर अल नीनो हवाएं बनती हैं और यह प्रवाह करती हैं एशिया कॉन्टिनेंट की ओर, तो उस समय भारत में सूखे की स्थिति बनती है। और जब ये आती है इधर अमेरिका यानी कि नॉर्थ की ओर, तो इधर भी ड्राइस्ट यानी कि सूखे की स्थिति बनती है। और अल नीनो प्रभाव की वजह से ही यहाँ पर पेरू के क्षेत्र पर गर्म हवाएं, गर्म धाराएं यहाँ पर चलती हैं। नेक्स्ट अगले क्वेश्चन पर आ जाते हैं, आंसर कीजिएगा सभी, क्या हो जाएगा। चलिए आंसर कीजिएगा कि मुल्तान क्रिकेट स्टेडियम जो कि है यह किस देश में है बताएंगे। मुल्तान क्रिकेट स्टेडियम की बात कर लेते हैं तो भाई यह कहाँ पर स्थित है, आंसर कीजिएगा क्या हो जाएगा। मुल्तान क्रिकेट स्टेडियम जहाँ पे कि अक्सर क्रिकेट का आयोजन किया जाता है, यह है पाकिस्तान में, याद रखिएगा, ठीक है। और इस बार का ओडीआई वर्ल्ड कप चल रहा है भारत में, खैर ये तो आप लोगों को पता ही होगा, है ना, ये तो बेसिक सा ही क्वेश्चन है। आप लोग इंडिया का तो कोई मैच अभी तक छोड़ा नहीं होगा। अभी तक ओडीआई में भारत ने कितने मैच खेल लिए हैं?
बताओगे? इंडिया कितने मैच खेल चुकी है? अभी जो ये 2023 का ओडीआई चल रहा है। अब देखना कितनी जल्दी आप लोगों के आंसर आएँगे। तीन मैच खेल चुकी है और तीनों ही मैच जीत भी लिए हैं। चलिए, आगे आ जाते हैं नेक्स्ट हरभजन सिंह का उपनाम क्या है? वॉल या फिर जैमी या फिर फ्लाइंग मैन या फिर टर्मिनेटर कहा जाता है, बताएँगे। राहुल द्रविड़ का नाम है दी वॉल, ठीक है, याद रखिएगा। And flying Sikh, flying man नहीं बल्कि फ्लाइंग सिख के नाम से जाना जाता है मिल्खा सिंह को, याद रखिएगा। एंड टर्मिनेटर के नाम से जाना जाता है हरभजन सिंह को। तो डी ऑप्शन यहाँ पे आपका आंसर रहेगा। द नेक्स्ट आ जाते हैं रडार। रडार आप सभी जानते ही हैं कि भाई ओशन में, महासागरों में, जहाज़ों में रडार के माध्यम से ही वह पता लगाते हैं रेंज से कि कुछ रुकावट का कुछ एरिया तो नहीं है ना है ना? तो अगर टाइटैनिक में भी इन्होंने रडार का सही समय पर प्रयोग किया हुआ होता तो वह एक आइस क्यूब जो था उस पहाड़ से वो टकराते नहीं। तो बताएँगे क्या हो जाएगा यहाँ पर कि रडार की जो कि फुल फॉर्म है यह क्या है, आंसर कीजिएगा, बताएँगे, आंसर कीजिएगा। ये रडार की फुल फॉर्म की अगर बात की जाए तो क्या है, इसकी जो फुल फॉर्म है यह है रेडियो डिटेंशन एंड रेजिंग, जो कि आप लोगों को ए ऑप्शन में दिया गया है। आगे आ जाते हैं क्वेश्चन पर, आंसर कीजिएगा कि भाई भारतीय जनता पार्टी की उत्पत्ति भारतीय जनसंघ से हुई है जिसकी स्थापना डैश के द्वारा की गई थी। बताएँगे कि भाई बीजेपी की जो फॉर्मेशन हुआ है वो किसके द्वारा हुआ है, ये आप लोगों को बताना है। आंसर कीजिएगा सभी के सभी, क्या हो जाएगा चलिए बताएँगे। भारतीय जनता पार्टी की बात करें तो इसके एज अ यहाँ पर फाउंडर के रूप में कौन जाने जाते हैं ये आप लोगों को बताना है। आंसर कीजिएगा क्या हो जाएगा, चलिए बताएँगे क्या आपका आंसर यहाँ पे रहेगा। चलिए Shyam Prasad Mukherjee, okay, which was founded by, बताएँगे आंसर करके सभी के सभी क्या हो जाएगा। मेरी क्लास डेली 11 बजे हो ही रही है। देखो 1980 में इन्होंने सीधी सीधी बात की है कि आप ये बताइए कि भारतीय जनता पार्टी जो की है इसका जो गठन है यह किसके द्वारा यहाँ पर किया गया था। तो 1980 में इसका फॉर्मेशन हुआ है, यानी कि इसका गठन यहाँ पर किया गया था। एंड 1980 के दौरान जो कि इसका गठन हुआ है यह किया गया था किसके द्वारा, एक तो लाल कृष्ण आडवाणी रहे हैं और एक अटल बिहारी वाजपेयी जी रहे हैं। इन दोनों को इसके फाउंडर के रूप में यहाँ पर जाना जाता है, दोनों को ही, ठीक है। इससे पहले 1965 में इसे जो कि फॉर्मुलेटेड किया गया था, यह दीनदयाल उपाध्याय के द्वारा किया गया था। इस क्वेश्चन में वैसे इन्होंने ऑप्शन गलत दिए हैं, बाकी अटल बिहारी वाजपेयी जी और लाल कृष्ण आडवाणी ये दोनों के दोनों ही इसके फाउंडर के रूप में जाने जाते हैं, ये चीज याद रखिएगा। इसके साथ ही प्रेजेंट टाइम में यदि हम बात करते हैं तो लोकसभा में बीजेपी के जो कि लीडर हैं यह है नरेंद्र मोदी, जो कि प्रेजेंट टाइम में हमारे प्रधानमंत्री हैं, यह हैं। साथ ही राज्यसभा में अगर बीजेपी के लीडर की बात कर लेते हैं तो वह पीयूष गोयल है, ठीक है, याद रखिएगा। तो अगले क्वेश्चन पर आ जाते हैं। नेक्स्ट है कि रंगपुर विद्रोह कब हुआ था, आंसर कीजिएगा। रंगपुर का जो कि विद्रोह है यह कब हुआ था, चलिए आंसर करके बताएंगे। अभी थोड़ा सा टाइम लगेगा, देखते हैं कि अगर अपनी क्लास सुबह में सात बजे हो पाएगी तो मैं बता दूंगी आप लोगों को, ठीक है। बाकी तब तक आप पढ़ाई कीजिए। आंसर करेंगे सभी के सभी, क्या हो जाएगा बताएंगे, आंसर करेंगे क्या हो जाएगा। चलिए इसकी बात कर लेते हैं तो यह 1983 में यहाँ पर हुआ था। ये जो कि रंगपुर विद्रोह हुआ था, इसमें क्या था कि ये वो समय था जब जो जमींदार थे, जो जमींदार थे एक तरह से जो ब्रिटिशर्स के ही अधिकारियों की गुलामी करते थे, वो उनसे जमीन ले लेते थे और उनसे जमीन लेने के बाद में यानी कि पूरा ये एरिया की अधिकार वह ले लेते थे और फिर उन पर किसानों से अपने मनमानी तरीके से खेती कराना और उनसे वसूली करते थे। तो ये देव सिंह, देव सिंह के विद्रोह में हिंदू और मुस्लिम जो कि फार्मर्स थे उन्होंने विद्रोह किया था और इस तरह से यह विद्रोह शुरू हुआ था नाइन सेवनटीन एटी थ्री में। क्या आप इसकी लोकेशन बता सकते हैं कि किस राज्य में यह हुआ था? जमींदारों के अगेंस्ट में जो किसान थे, किसानों के द्वारा यह किया गया था और यह जो क्षेत्र था यह है बंगाल, यानी कि प्रेजेंट टाइम में पश्चिम बंगाल में यहाँ पर आता है। आगे बढ़ चलते हैं, क्वेश्चन पर आंसर कीजिएगा क्या हो जाएगा। चलिए बताइए कि भाई डैश युद्ध के दौरान वीरता के विशिष्ट कृत्यों को प्रदर्शित करने के लिए दिया जाने वाला सर्वोच्च शौर्य सैन्य अलंकरण है, बताएंगे कौन सा यह अवार्ड है, आंसर कीजिएगा। प्लीज कॉपी पेस्ट ना करें पाठक, पढ़ाई पर ध्यान दो। जब तक इनका नाम ना लिया जाए ना, इनको ये रहता है कि हमारा नाम लें। बताएंगे क्या हो जाएगा फटाफट से।
क्या आपका आंसर यहाँ पे रहेगा, ये आप लोगों को यहाँ पे बताते हुए चलना है। चलिए फटाफट से आंसर करेंगे सभी के सभी, क्या हो जाएगा? बिल्कुल सही बात है, यह कौन सा है? सो यह है, यहाँ पर इन्होंने किसकी बात की है? सेना के सामने। चलिए देखो, जब कभी युद्ध की स्थिति में, जब कभी वॉर होता है, युद्ध होता है, वॉर होता है, तो उसमें जो दुश्मनों का सामना करते हुए जो जवान अपनी बहादुरी का प्रदर्शन कर रहे हैं, तो इसके लिए उन्हें परमवीर चक्र से सम्मानित किया जाता है। ठीक है, ये हाईएस्ट अवार्ड है। सेकंड नंबर पर आ जाता है महावीर चक्र एंड थर्ड नंबर पर आ जाता है वीर चक्र। क्या हो जाएगा? वीर चक्र आ जाता है। ये वो तीन चक्र यानी कि गैलेंट्री अवार्ड दिए जाते हैं जब जब जो कि नागरिक हैं कि जवान हैं दुश्मनों का सामना कर रहे हैं बहादुरी से। ठीक है, इसके साथ ही ये जरूरी नहीं है कि जो भारतीय हैं कि भाई वो दुश्मनों के सामने ही अपनी वीरता का प्रदर्शन करें। कभी कुछ ऐसी स्थिति बन जाती है कि वह देश के लिए अपनी बहादुरी का प्रदर्शन करते हैं, जैसे कि नीरजा भनोत की ही बात कर लीजिए। ठीक है, प्लेन हाईजैक में उन्होंने सभी नागरिकों को बचाने में अपनी जान गंवा दी थी। तो इस तरह की बहादुरी के लिए यहाँ पर जो कि हाईएस्ट अवार्ड दिया जाता है यह है अशोक चक्र। अशोक चक्र है। ठीक है, याद रखिएगा, ये फर्स्ट नंबर पर यहाँ पर आता है जो कि अशोक चक्र के नाम से यहाँ पर जाना जाता है। देन सेकंड नंबर पर आ जाता है कीर्ति चक्र। फर्स्ट है, सेकंड है कीर्ति चक्र, कीर्ति चक्र एंड थर्ड नंबर पर है यहाँ पर जो कि है शौर्य चक्र, शौर्य चक्र। ये इस तरह से तीन ऑर्डर में है। चलिए अगले क्वेश्चन पर बढ़ चलते हैं। नेक्स्ट है, आंसर कीजिएगा कि भाई पंचायत निर्वाचन क्षेत्र के जनक के रूप में किसे जाना जाता है? आंसर कीजिएगा सभी, क्या आ जाएगा? चलिए आंसर करेंगे सभी के सभी, क्या हो जाएगा फटाफट से, किसको यहाँ पर जाना जाता है ये आप लोगों को बताना है। चलिए आंसर कीजिएगा फटाफट से, क्या हो जाएगा यहाँ पर, किसको जाना जाता है? बहुत सही है, क्या हो जाएगा? सो यह जाना जाता है लॉर्ड मिंटो को जाना जाता है, बिल्कुल सही बात है। बी ऑप्शन क्या हो जाएगा आपका आंसर रहेगा यहाँ पर, किसको जाना जाता है? सो लॉर्ड मिंटो को यहाँ पर जाना जाता है। देन अगले क्वेश्चन पर आ जाते हैं, भारत में डैश की जनसंख्या वाले राज्य राज्यों के अधिक प्रतिनिधि यहाँ पर मिलते हैं, यानी कि भारत में बिल्कुल 24 को मनाया जाता है, बिल्कुल सही बात है। अगर हम भारत में बात करें तो हमें लो इनकम या छोटे आकार के इनकम वाले या हाई यानी कि अधिक इनकम वाले या फिर बड़े आकार की इनकम वाले लोगों के स्टेट स्टेट हमें ज़्यादा देखने के लिए मिलते हैं। बताएंगे क्या आंसर रहेगा?
आंसर कीजिएगा। सबसे ज्यादा हमें भारत में लो इनकम वाले स्टेट देखने के लिए यहाँ पर मिलते हैं, जिनकी जो इनकम है बहुत ही कम है। द नेक्स्ट अगला क्वेश्चन कि भाई मिट्टी को ढीला और मोड़ने की प्रक्रिया को डैश कहा जाता है, क्या कहा जाता है बताएंगे आप सभी। चलिए आंसर कीजिएगा और सभी के सभी क्लास को भी लाइक कर दीजिएगा। एंड इसमें क्वेश्चन में आंसर करके आपको बताना है क्या आपका आंसर यहाँ पे रहेगा। फटाफट से चलिए, क्या कहा जाता है ये आप लोगों को बताना है। चलिए क्या कहा जाता है, इसे प्लगिंग यानी कि टीलेज कहा जाता है, याद रखिएगा इसे प्लगिंग यानी कि टीलेज जो कि है यह कहा जाता है। आगे बढ़ चलते हैं कि भाई तुंगभद्रा बांध डैश में स्थित है, बताएंगे किस राज्य में स्थित है। और तुंगभद्रा बांध की अगर बात करें तो यह तुंगभद्रा नदी पर बना हुआ है, तुंगभद्रा नदी पर यह बना हुआ है, ठीक है। और तुंगभद्रा नदी जो की है यह है कृष्णा नदी की सहायक नदी के लिए यहाँ पर जानी जाती है। आंसर करेंगे क्या हो जाएगा, बताएंगे आंसर करके सभी के सभी क्या हो जाएगा यहाँ पे, किस राज्य में बना हुआ है। बिल्कुल सही बात है, क्या हो जाएगा, कर्नाटक राज्य में। कर्नाटक में जो कि ग्रुप ऑफ हम्पी है यह है तुंगभद्रा नदी के किनारे पर ही स्थित है और तुंगभद्रा नदी पर ही यह मंदिर, सॉरी जो हम्पी ग्रुप्स हैं ये बने हुए हैं। द नेक्स्ट है कि मार्तंड सूर्य मंदिर कहाँ स्थित है, ये आप लोगों को बताना है। आंसर कीजिएगा क्या हो जाएगा, मार्तंड मंदिर जो कि है यह है कहाँ पर स्थित है, आंसर कीजिएगा क्या हो जाएगा, बताइए। मार्तंड मंदिर, चलिए चलिए मार्तंड मंदिर की अगर बात कर लेते हैं तो एटीन सेंचुरी में इसके कंस्ट्रक्शन का काम किया गया था और यह एक सन यानी कि सूर्य मंदिर के लिए जाना जाता है, जो कि कहाँ पर, जम्मू कश्मीर में यहाँ पर बना हुआ है। इसके साथ ही माता वैष्णो देवी का मंदिर भी जम्मू कश्मीर में ही बना हुआ है। द नेक्स्ट है कि भाई हिमालय की उच्च उत्कर्ष श्रेणियों में विशाल घास के मैदानों को डैश कहा जाता है, बताएंगे क्या कहा जाता है, आंसर कीजिएगा सभी के सभी क्या हो जाएगा। इन घास के मैदानों को किस नाम से जाना जाता है, ये आप लोगों को आंसर करके बताना है। आंसर कीजिए सभी क्या हो जाएगा। चलिए किस नाम से जाना जाता है बताइए सभी के सभी क्या हो जाएगा, किस नाम से जाना जाता है, आंसर कीजिएगा क्या हो जाएगा।
इन्हें जाना जाता है बुग्याल के नाम से, ठीक है। जनरली इन्हें नेचर्स नेचर्स ऑन गार्डन भी कहा जाता है, ठीक है, गार्डन भी कहा जाता है। बुग्याल की अगर बात कर लेते हैं तो समुद्र तल से लगभग 3300 मीटर से लेकर के 4000 मीटर की ऊंचाई पर यह है देखने के लिए हमें मिलते हैं, जो कि जनरली आपका इनका जो एरिया है यह उत्तराखंड राज्य में हमें देखने के लिए मिलता है, याद रखिएगा। अगले क्वेश्चन पर बढ़ चलते हैं। द नेक्स्ट आंसर कीजिएगा कि गोबी मरुस्थल किस देश में है। गोबी डेजर्ट जो कि है यह एक कोल्डेस्ट डेजर्ट है, यानी कि ठंडे रेगिस्तान के लिए, सॉरी ठंडे डेजर्ट के लिए यानी कि मरुस्थल के लिए जाना जाता है। और यह एशिया का एशियाज लार्जेस्ट कोल्डेस्ट डेजर्ट है, यानी कि एशिया का सबसे बड़ा ठंडा डेजर्ट है, जिसकी लोकेशन कहाँ पर आ जाती है? मंगोलिया देश, मंगोलिया देश प्लस चाइना दोनों के एरिया में यह फैला हुआ है गोबी डेजर्ट। चलिए द नेक्स्ट अगले क्वेश्चन पर आ जाते हैं। ये जो क्वेश्चन है ना ये रीजनिंग का है, ये ना कि reasoning with GK plus GK, reasoning with GK वाला पोर्शन ये है। चलिए तो आंसर कीजिएगा क्या हो जाएगा, बताएंगे सभी क्वेश्चन में, और लाइक कर दीजिएगा सभी के सभी। चलिए आंसर कीजिए क्या हो जाएगा। यदि ब्यूटिशियन का जो कि रिलेशन है पार्लर के साथ में है तो फिर मैकेनिक का रिलेशन किसके साथ में है? गैरेज के साथ में है। चलिए ये पूरे मार्क्स आपके जाते हैं, क्या हो जाएगा? गैरेज के साथ में है मैकेनिक का। द नेक्स्ट अगले क्वेश्चन पर आ जाते हैं। बताइए कि वर्ष के दौरान आकाश से गिरने वाले हिम के टुकड़ों को डैश कहा जाता है, यानी कि जब स्नोफॉल होता है तो भाई स्नो गिरता है, है ना, तो वो जो टुकड़े होते हैं उन्हें क्या कहा जाता है? फॉग, स्नो, रेन या फिर रिलेटिव ह्यूमिडिटी कहा जाता है। आंसर कीजिएगा क्या कहा जाता है उसे? ऑफ कोर्स उसे स्नो कहा जाता है। और सीरियसली ये पूछा हुआ क्वेश्चन है, उसे हिम कहा जाता है। ये ssc का ही पूछा हुआ क्वेश्चन है। चलिए नेक्स्ट अगले क्वेश्चन पर आ जाते हैं बच्चों, आंसर कीजिएगा यहाँ पे कि भाई सेखोम मीराबाई चानू चानू को डैश के लिए 2018 में पद्मश्री पुरस्कार मिला था और 2018 में ही मीराबाई चानू को खेल रत्न अवार्ड भी मिला था, खेल रत्न अवार्ड भी मिला था, जो कि भारत का हाईएस्ट स्पोर्ट अवार्ड है। तो आंसर कीजिएगा कि किस कैटेगरी में इनको मिला था। बिल्कुल वेट लिफ्टिंग में इन्हें मिला था, वेट लिफ्टिंग। ये 48 किलोग्राम की कैटेगरी में भारत सर यहाँ पर रिलेटेड है। इसके साथ ही इस बार के जो कि यहाँ पर ओलंपिक गेम्स हुए थे उसके अंदर इन्होंने भारत के लिए सिल्वर मेडल यहाँ पर जीता था। साथ ही कॉमनवेल्थ गेम्स जो कि हुए थे इसके अंदर इन्होंने भारत के लिए गोल्ड मेडल यहाँ पर जीता था। ठीक है, याद रखिएगा। अगले क्वेश्चन पर आ जाते हैं। द नेक्स्ट आंसर कीजिएगा कि भाई 2011 के अनुसार भारत के निम्नलिखित केंद्र शासित प्रदेशों में से कौन सा लिंग अनुपात में सबसे कम है, बताइएगा। जिसकी रैंक सबसे कम है ये आप लोगों को बताना है कौन सा राज्य है। चलिए, कौन सा केंद्र शासित प्रदेश है, सभी के सभी यूनियन टेरिटरीज के नाम आप लोगों को दिए गए हैं, बताइएगा क्या हो जाएगा। चलिए, सो यह कौन सा है बताएंगे आप सभी, क्या हो जाएगा। चलिए चलिए बिल्कुल सही बात है, क्या हो जाएगा। सो यह है दमन और दीव। ठीक है, दमन और दीव की बात कर लेते हैं तो हरियाणा से भी कम इसका सेक्स रेशो यहाँ पर रहा है, जो कि इनकी अगर बात कर लेते हैं तो एक हजार पुरुषों पर 618 महिलाओं की संख्या यहाँ पर रही है। देखिएगा सबसे कम, हरियाणा से भी कम सेक्स रेशो यहाँ का रहा है, याद रखिएगा। तो क्या हो जाएगा, दमन और दीव। उस टाइम पर तो ये एक अलग ही यूनियन टेरिटरी था, लेकिन प्रेजेंट टाइम में दमन और दीव व दादरा और नगर हवेली को एक ही केंद्र शासित प्रदेश बना दिया गया है। ठीक है, याद रखिएगा। नेक्स्ट अगले क्वेश्चन पर आ जाते हैं, बताएंगे आप सभी कि ड्यूश जो कि एक शब्द है यह किस स्पोर्ट से रिलेटेड है, बताएंगे। आज की क्लास में मैं आप लोगों को 50 क्वेश्चंस कंप्लीट करा दूंगी, ठीक है। बाकी याद रखना शाम को सात बजे अपनी क्लास रहेगी, ठीक है, शाम को सात बजे अपनी क्लास रहेगी एंड डेली ग्यारह बजे अपनी क्लास होती है और आप सभी ग्यारह बजे क्लास से जुड़ जाया किया कीजिए, ठीक है। चलिए आंसर करेंगे यहाँ पे क्या हो जाएगा। चलिए क्या हो जाएगा, इसकी अगर हम बात कर लेते हैं तो क्या होगा। चलिए बिल्कुल, इसमें अगर हम बात कर लेते हैं तो यह आपका किससे रिलेटेड है, टेनिस से रिलेटेड है। आपने गलत कर दिया, टेनिस से रिलेटेड है। क्या होता है कि टेनिस में जब दो खिलाड़ी खेल रहे हो टीम में, अपोजिट टीम में, यहाँ पे प्लेयर्स एंड यहाँ पर प्लेयर है, यहाँ पर प्लेयर है, player one and player two, ठीक है। जब ये दोनों दोनों ही फोर्टी फोर्टी पॉइंट्स कर ले अपने, फोर्टी पॉइंट्स, पॉइंट्स काउंट होते हैं ना इसमें, अगर ये दोनों ही फोर्टी फोर्टी पॉइंट्स काउंट कर ले तब इनमें से किसी एक खिलाड़ी को टू और दो और पॉइंट्स को गेन करना होता है और इसी के लिए ड्यूस वर्ड का यूज किया जाता है, ठीक है, याद रखिएगा। यह टेनिस से रिलेटेड है, याद रखेंगे। चलिए अगले क्वेश्चन पर आ जाते हैं। द नेक्स्ट है, इसमें आपको बताना है क्या हो जाएगा। चलिए आज की क्लास में लास्ट क्वेश्चन, और सभी क्लास को भी भाई लाइक कर दीजिएगा। चलिए बताएंगे फटाफट से क्या आपका आंसर यहाँ पे रहेगा, बताइए। सबसे पहले सेंचुरी बनाने वाले आईपीएल के कौन से खिलाड़ी हैं, बताएंगे। चलिए आंसर कीजिएगा सभी के सभी, क्या हो जाएगा यहाँ पे। सो यह कौन है?
चलिए बताएंगे कौन है? मनीष पांडे, बिल्कुल सही बात है, कौन है? तो यह है मनीष पांडे, ठीक है, जिन्होंने कि आईपीएल में सबसे पहली सेंचुरी का स्कोर यहाँ पर बनाया था। चलिए अब एक क्वेश्चन है, तो ये आप लोगों के लिए होमवर्क के लिए क्वेश्चन है जो कि ssc का ही पूछा हुआ क्वेश्चन है। आप सभी को इस क्वेश्चन का जो कि आंसर है ऑफलाइन कमेंट करके यहाँ पे करना है, ठीक है। सभी के सभी इस क्वेश्चन का जो आंसर है ऑफलाइन कमेंट करके याद से कर दीजिएगा, ठीक है। बाकी डेली अपनी क्लास 11 बजे स्टार्ट हो जाती है, आप लोग एकदम करेक्ट टाइम पर 11 बजे क्लास में आ जाया क्या कीजिए। साथ ही शाम को भी अपनी क्लास हमारी होती है, तो आप सभी शाम की भी 7 बजे की क्लास से जुड़ जाया किया कीजिए, ठीक है। अब बढ़ चलते हैं यहाँ पर इसके साथ ही भाई आप सभी मेरे कोड को याद रखिएगा जो कि है SOTY। तो मेरे कोड को यूज करते हुए आप यहाँ पर अनअकैडमी की वेबसाइट पर जाकर के ssc को सिलेक्ट करके, ठीक है, अभी जो कि अपकमिंग बैच आपके आ रहे हैं, जैसे कि आप ssc gd की यहाँ पर तैयारी करना चाहते हैं, ठीक है, तो ssc gd के लिए जो कि 19 अक्टूबर से स्टार्ट होने जा रहा है, ssc CGL के लिए जो कि 19 अक्टूबर से स्टार्ट होने जा रहा है, एंड delhi police एमटीएस का बैच जो कि स्टार्ट हो चुका है। सो मेरे कोड को यूज करते हुए आप यहाँ पर मैक्सिमम डिस्काउंट के साथ में बैच को ज्वाइन कर सकते हैं। साथ ही अपनी जो क्लास चल रही है, क्लास के डिस्क्रिप्शन में आप जाइएगा, यहाँ पर आप लोगों को अनअकैडमी एप्लीकेशन के लिए मेरा लिंक मिल जाएगा जो कि है follow Sonam Tyagi on Unacademy, और आप लोग इस लिंक पर क्लिक करके मुझे अनअकैडमी एप्लीकेशन पर यहाँ पर फॉलो कर सकते हैं, ठीक है, जिसमें कि डेली 8 बजे हमारी क्लास यहाँ पर चल रही है और सुबह 10 बजे हम लोग अपने जो कि static gk की सीरीज को हमने स्टार्ट किया हुआ है अनअकैडमी एप्लीकेशन पर, तो दोनों पर ही आप लोग टाइमली मुझे ज्वाइन कर लीजिएगा। इसके साथ ही भाई आप सभी यहाँ पर अपने आ, कुछ और टेस्ट वगैरह के बारे में यहाँ पे याद रखिएगा, जैसे कि देखिएगा अभी क्या है कि अनअकैडमी एप्लीकेशन पर आप लोगों को आप लोगों को यहाँ पर जो है मैक्सिमम डिस्काउंट यानी कि 50% से भी ज़्यादा डिस्काउंट दिया जा रहा है। आप लोग 1 ईयर का या फिर 2 ईयर का Subscription भी ले सकते हैं, जिसमें कि 24 मंथ के लिए अगर आप Subscription लेते हैं तो 2 साल तक आप किसी भी बैच में ssc के किसी भी बैच में आप यहाँ पर पढ़ पाएंगे। अपना पहले ssc gd की तैयारी कर सकते हैं, फिर सीजीएल की तैयारी कर सकते हैं, delhi police एमटीएस की तैयारी कर सकते हैं, तो 2 साल तक का एक्सेस आपके पास रहेगा। इसी तरह आप 12 महीने यानी कि 1 साल के लिए भी एक्सेस ले सकते हैं। और आप लोग अब 6 महीने या चाहें तो तीन महीने के लिए भी एक्सेस ले सकते हैं। तो तीन महीने का जो एक्सेस है ये आप लोगों को आफ्टर डिस्काउंट दो हजार नब्बे रुपये में यहाँ पर पड़ेगा, ठीक है। तो आप लोग अनअकैडमी की वेबसाइट पर जाकर के भी मेरे कोड को यूज करते हुए यहाँ पर बैच को परचेज कर सकते हैं। साथ ही 22 अक्टूबर को आप लोगों के लिए मीटअप आ रहा है रामो सर का, जो कि सुबह 11 बजे से दोपहर 3 बजे तक यहाँ पर रहेगा। लोकेशन आप लोगों को यहाँ पर दी हुई है। जो भी मुरादपुर से यहाँ पर रिलेटेड है वो सभी पटना में जरूर जाइएगा और जगह का नाम आप लोगों को दिया हुआ है मीटअप के लिए, ठीक है। इसके साथ ही 22 अक्टूबर को सुबह 11 बजे आप लोगों के लिए अनअकैडमी एप्लीकेशन पर बिल्कुल फिर से मॉक टेस्ट का आयोजन किया जा रहा है, जिसमें कि आप लोग जो भी इसमें विनर रहेंगे, टॉप टेन रैंकर रहेंगे, उन्हें काफी एक्साइटिंग यानी कि काफी एक्साइटिंग जो प्राइजेस हैं वो दिए जाएंगे और जो हंड्रेड लकी विनर होंगे उन्हें प्लस में एंड आइकॉनिक Subscription भी यहाँ पर दिया जाएगा, ठीक है। बाकी अपने बैच के बारे में याद रखिएगा, 19 अक्टूबर से स्टार्ट होने जा रहे हैं, ठीक है। सीजीएल 2024 ये भी आपका 19 अक्टूबर से स्टार्ट होने जा रहा है, ठीक है। तो आप लोग मेरे कोड को यूज करते हुए मैक्सिमम डिस्काउंट के साथ में अपने बैच को परचेज कर सकते हैं, ठीक है। चलिए, सो फिलहाल अपनी क्लास को हम लोग यहाँ तक रखते हैं। मोहिनी, वो आपका काम है तो आप ही कीजिएगा, ठीक है, क्योंकि जिसके दिमाग में जो खुराफाती चीजें होती हैं वही निकल के सामने आती हैं। चलिए फिलहाल आज की क्लास को यहाँ तक रखते हैं, मिलते हैं शाम को सात बजे अपनी क्लास में। सो अपने ख्याल रखिएगा, अच्छे से पढ़ाई करते रहिए। थैंक यू स्टूडेंट्स एंड जय हिंद, जय भारत।